Chauhan, welcome to MBD Arya Model School, Class 9 Civics, Chapter 4, Electoral Politics. Nomination of candidates किस तरीके से नॉमिनेशन होते हैं, वो फॉर्म भरते हैं इलेक्शन कमीशन के पास, तो वो कौन है जो कैंडिडेट्स, उनकी एलिजिबिलिटी क्या है। इस वीडियो में स्टूडेंट हम पढ़ेंगे, ठीक है, कैंडिडेट अब खड़े भी हो जाते हैं चुनाव लड़ने के लिए, लेकिन इलेक्शन कंपेन कैसे करते हैं, अपने आप को वो कैसे जनता तक पहुंचाते हैं कि वी आर द बेस्ट, और उनको कैसे वो अट्रैक्ट करते हैं। तो इलेक्शन कंपेन क्या होता है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इलेक्शन कंपेन मीन्स सिंपल सा एक प्रोपेगेंडा होता है, अपनी आइडियोलॉजी को, अपनी पार्टी के आइडियोलॉजी को जनता तक पहुंचाना कि वी आर द बेस्ट और हम इस तरीके से आ, काम करते हैं और जनता को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। The main purpose of election is to be give people a chance to choose the representatives, the government and the they prefer. Main purpose जो होता है इलेक्शन का स्टूडेंट वो ये होता है कि एक चांस होता है लोगों को ये चुनने का, यानी जनता ये चुन सकती है, एक चांस होता है कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुने। And the government the policies they prefer, और कौन-कौन सी गवर्नमेंट है जो पॉलिसीज़ उन्होंने प्रीफर करी हैं, उनके सामने रखी हैं। तो इलेक्शन कंपेन के अंदर ये मेन पर्पज़ यही होता है कि पीपल को एक चांस मिल जाता है चूज़ करने का अपने रिप्रेजेंटेटिव को, और गवर्नमेंट को भी चांस मिल जाता है अपनी पॉलिसीज़ को लोगों के सामने रिप्रेजेंट करने का कि हम ये वर्क आपके लिए करने वाले हैं। There it is necessary to have to free and open discussion about who is a better representative. और ये डिस्कशन बहुत ओपनली होता है कंपेन के अंदर, मीटिंग्स होती हैं, प्रचार होता है, प्रसार होता है उसके अंदर। आपने कई बार देखा भी होगा किस तरीके से माइक लगा के अपनी पार्टी को किस तरीके से इंडिकेट किया जाता है, शो किया जाता है और ये जनता के सामने प्रस्तुत किया जाता है। तो रिप्रेजेंटेटिव जो खड़े हो रहे होते हैं वो बेटर हैं, अपने आप को प्रूव करते हैं और ये फ्री होते हैं अपने लिए और ओपन डिस्कशन करते हैं जनता के सामने। Which party will make a better government, what is good policy. That means कौन सी पार्टी होगी जो सबसे बेस्ट पार्टी होगी और कौन सी पॉलिसीज़ उनके लिए बेस्ट होंगी। This is what happens during election campaigns. और ये सब कब होता है, जब इलेक्शन कंपेन हो रहा होता है, यानी अपनी पब्लिसिटी कर रहे होते हैं जो कैंडिडेट्स होते हैं पार्टी के थ्रू, और पार्टी उनको सपोर्ट करती है अपने कैंडिडेट्स को और जनता के सामने रिप्रेजेंट करती है, वो इलेक्शन कंपेन के थ्रू करती है। तो in our country such campaigns take place for a two weeks period between the announcement of the final list of candidates. हमारे कंट्री के अंदर जो फाइनली कंपेनिंग होती है, यानी जब चुनाव हो रहा होता है उससे दो हफ्ते पहले का जो टाइम होता है उस टाइम पे जब फाइनल लिस्ट तैयार हो जाती है कैंडिडेट की, कौन-कौन कैंडिडेट्स हैं जो कि इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो उसके बाद से वो अपनी पब्लिसिटी कर सकते हैं। And the date of polling, यानी जो चुनाव की डेट है उससे पहले तक और जो उनकी लिस्ट निकली है नाम की कैंडिडेट्स की कि आप इलेक्शन में खड़े हो रहे हो, तब से लेके चुनाव की डेट से के बीच तक वो टू वीक्स के अंदर अपना प्रचार करते हैं, अपनी को आ, कोशिश करते हैं रिप्रेजेंट करने की जनता के सामने। During this period the candidates contact their voters. अब ये जो टाइम होता है स्टूडेंट, ऐसा टाइम होता है जब कैंडिडेट्स क्या करता है, वोटर्स के सामने अपने आप को शो ऑफ करता है, कनेक्ट हो जाता है, कॉन्टैक्ट में आता है। सबसे पहले वो कॉन्टैक्ट में आएगा and political leaders address election meeting, और वो मीटिंग करेंगे और मीटिंग के थ्रू जो लीडर्स होते हैं वो जनता को अपनी तरफ एड्रेस करेंगे, वो कोशिश करेंगे कि उनको समझा सकें हम बेस्ट हैं, हमारी पार्टी बैट बेटर है। जैसे कि आपने देखा होगा एक मंच लगा होता है, उसमें स्पीच दी जाती है, माइक होते हैं, पब्लिक वहाँ बैठी होती है, तो वो अपने आप को एड्रेस कर रहे होते हैं, जनता को एड्रेस कर रहे होते हैं कि हम, हमारी पार्टी आपके लिए ये वर्क करेगी। Political parties mobilise their supporters, और पार्टीज़ जो होती हैं वो अपने सपोर्ट सपोर्ट करती हैं, अपने सपोर्टर जो हैं अपनी पार्टी को सपोर्ट करते हैं। That means जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो उनके कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए सपोर्टर बन के तैयार हो, खड़े होते हैं। जैसे कि आपने देखा भी होगा जो बीजेपी पार्टी के हैं तो बहुत सारे ऐसे उनके सपोर्टर्स होते हैं जो पार्टीज़ ही पार्टीज़ के साथ आ, की प्रमोट करने के लिए उनका सपोर्ट कर रहे होते हैं। जैसे कि आपने एग्जाम्पल में बहुत सारे ऐसे अपने फेवरेट हीरो हीरोइन को देखा होगा जो कि पार्टी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं या कैंडिडेट के सपोर्ट में खड़े हुए हैं, यानी उनको ये दिखाने के लिए जनता के लिए कि हम इनके साथ हैं और आप भी इनको हम पसंद करते हैं, आप भी पसंद करें। तो एक सपोर्टर होता है पार्टीज़ के लिए उनके साथ जाना, और जो कैंडिडेट है उसका भी एक मनोबल बढ़ जाता है। This is also the period when newspaper and television news are full of election related stories, debates. और ये वो टाइम होता है जब आप टीवी में भी न्यूज़पेपर में भी देखेंगे फुल पूरी न्यूज़ है ना फिल होती है, डिबेट्स हो रही होती हैं, चर्चा हो रही होती हैं कि किस पार्टी ने क्या करा पूरे साल और कौन सी पार्टी बेस्ट है, उनकी स्टोरीज़ क्या हैं। But election campaign is not limited to this two weeks only. लेकिन अगर हम सिर्फ कहें कि जो ये कंपेन uh, होता है, इलेक्शन कंपेन यानी जो प्रोपेगेंडा होता है, जो प्रचार प्रसार का टाइम होता है, ये टू वीक्स का ही नहीं होता है। तो जो इलेक्शन कमीशन ने टू वीक्स का रखा है, लेकिन जो पार्टीज़ होती हैं वो स्टार्टिंग कर देती हैं, start preparing for election month before, कई महीने पहले ही वो स्टार्ट कर देती हैं अपनी पब्लिसिटी करना। They actually take place और वो इस चीज़ पे अपना वर्क करना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि अगर उन्हें अपने आप की परफॉर्मेंस जनता के सामने रख पाएंगे तभी वो शो कर पाएंगे कि वी आर द बेस्ट और वो अट्रैक्ट कर पाएंगे। इन इलेक्शन कंपेन्स, जो भी इलेक्शन कंपेन्स है यानी जो प्रचार प्रसार करने का तरीका है इलेक्शन में, political parties try to focus public attentions on some big issues. तो कुछ ऐसे बड़े-बड़े इश्यूज होते हैं जिसमें जनता का अटेंशन अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ। They want to attract the public to the that issues and get them to vote for their party. और वो कोशिश करते हैं पब्लिक को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की और अपनी पार्टी की तरफ और वो ऐसे ऐसे इश्यूज़ उठाते हैं ताकि उनको वोट मिल सकें, जनता उनको पसंद कर सके। Let is some of the successful slogan give by different political particle parties in various elections. ऐसे ही कुछ एग्जांपल हम देखेंगे स्टूडेंट जो कि उन्होंने कुछ फेमस पार्टी हैं, सक्सेसफुल पार्टीज़ हैं, जिन्होंने हर टाइम अपने कुछ ना कुछ स्लोगन्स शो करे हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इलेक्शन के टाइम पे कि जब इलेक्शन होते हैं तो कौन कौन से स्लोगन्स हैं, नारे हैं जो लगाते हैं। जैसे कि कांग्रेस पार्टी है जो इंदिरा गांधी के टाइम पे थी, उन्होंने स्लोगन दिया था गरीबी हटाओ, रिमूव पॉवर्टी। यानी लोकसभा इलेक्शन जब हुआ था, पीएम का इलेक्शन 1971 में, तो पार्टी प्रॉमिस करती है reorient all the policies of government to remove poverty from the country. यानी पार्टी हर वो काम करेगी जिससे कि वो गरीबी को ख़त्म कर सके और लोगों के लिए एक डेवलपमेंट इकोनॉमिक ग्रो कर सके। नेक्स्ट सेव डेमोक्रेसी, ये स्लोगन दिया था जनता पार्टी ने और इनकी लीडरशिप किसके उस टाइम पे इन्होंने जयप्रकाश नारायण ने इनकी लीडरशिप संभाल रखी थी। लोकसभा इलेक्शन के टाइम पे 1977 में, यानी लोकसभा इलेक्शन यानी पीएम का election. And the party promise to undo the excesses committed during emergency, यानी इन्होंने प्रॉमिस किया था कि इस इमरजेंसी में जब डेमोक्रेसी के अंदर कुछ चेंज करे थे तो उससे एक डेंजर्स था लिबर्टी ऑफ सिविल, यानी जो उनकी स्वतंत्रता थी उनको खतरा था, तो इसीलिए लोकसभा के इलेक्शन में इन्होंने प्रॉमिस करा कि हम उसको रीस्टोर करेंगे, जो भी लिबर्टी को लॉस हुआ है, जो इमरजेंसी में इन्होंने चेंजेस करे हैं डेमोक्रेसी के अंदर, वो फिट नहीं बैठते हैं। तो इनकी जनता पार्टी ने ये प्रॉमिस किया था सेव डेमोक्रेसी कि हम डेमोक्रेसी को सेव करेंगे। और लेफ्ट फ्रंट की जो पार्टी है उनका स्लोगन क्या था, land to the tiller, that means जो जोतने वाली खेती होती है वेस्ट बंगाल के अंदर असेंबली इलेक्शन में यानी स्टेट इलेक्शन में जो है उसमें 1977 में उनका स्लोगन था कि हम जो लैंड रिफॉर्म है वो करेंगे, यानी जिसके पास ज़्यादा ज़मीन है उससे लेकर हम छोटे-छोटे किसानों को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो ये इनका स्लोगन था। नेक्स्ट है protect the self respect of the Telugus, यानी जो तेलुगु बोलने वाले हैं उनका जो स्लोगन था इस पार्टी का, एन टी रामा राव थे इस पार्टी के लीडर, और उन्होंने प्रॉमिस करा था कि हम जो Telugu Desam party in Andhra Pradesh assembly की है, जो असेंबली के इलेक्शन हुए थे आंध्र प्रदेश में स्टेट इलेक्शन 1983 में, तो उन्होंने इसको रखा था कि हम अपनी इस भाषा को प्रमोट करेंगे और सेव करेंगे। और in a democracy it is the best to to leave political parties and candidates free to conduct their elections campaign. सबसे बेस्ट तरीका डेमोक्रेसी में होता है कि जो पार्टीज़ हैं और कैंडिडेट्स हैं उनको फ्री छोड़ देना चाहिए कि प्रॉपर अपना कंपेन कर सकें, अपने आप को प्रोपेगेंडा को प्रचार अब कर सकें, प्रचार कर सकें, प्रसार कर सकें अपनी पार्टी का और जनता के सामने जो वो चाहते हैं वो दिखा सकें। But it is sometimes necessary to regulate, लेकिन कई बार क्या होता है कुछ ऐसी कंडीशन होती हैं कि ये रेगुलेट करना बहुत ज़रूरी है कि कंपेन सही है या नहीं है। तो उसके लिए कुछ प्रोविज़न है, नियम है। तो campaign to ensure that campaigns जो है वो उसको इंश्योर करना ज़रूरी है कि political party candidates get fair and equal chance to compete, कि उनको फेयर और इक्वल चांस मिलना चाहिए कॉम्पीट करने का according to our election law के अकॉर्डिंग, जो भी हमारे लॉ में लिखा हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविज़न है। पार्टी और कैंडिडेट्स कन के कैन कि क्या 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 कर सकती हैं और क्या नहीं कर सकती हैं। नो पार्टी और कैंडिडेट, अब ऐसी चीज़ें कुछ बता रखी हैं जो पार्टी नहीं कर सकती हैं, जैसे ब्राइब, यानी वो घूसखोरी नहीं कर सकती हैं, किसी वोटर्स को डरा नहीं सकती हैं, and appeal to them in the name of caste और रिलीजन, यानी धर्म के नाम पर अपने वोट्स को नहीं मांग सकती हैं, या किसी जैसे चर्च, गिरजा, मंदिर जो होते हैं वहाँ जाके प्रचार प्रसार नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी कंट्री एक सेकुलर कंट्री है, सभी धर्मों को यहाँ पे इम्पॉर्टेंट दी जाती है। और use of government resources for election campaign, election campaign करने के लिए गवर्नमेंट के रिसोर्सेज को यूज़ नहीं कर सकते। जैसे कि आप सोच रहे होंगे जो बीजेपी पार्टी है तो उस, उसकी गवर्नमेंट है, नहीं, बीजेपी पार्टी पार्टी है, लेकिन जो उसके जो लीडर्स हैं, पीएम है या कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं, वो एक ऑफिसर्स होते हैं। गवर्नमेंट पार्टी को हम मानते हैं, वो उनको रिलेट करते हैं, लेकिन वो उससे डिफरेंट हैं। तो जब इलेक्शन होते हैं तो जो ये गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं उनकी जो भी रिसोर्सेज हैं या उनकी व्हीकल हो गए या फिर उनके उनकी जो पब्लिसिटी है वो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, वो गवर्नमेंट के लिए वर्क कर रहे हैं। That means वो अपनी जो पार्टी है उसको सपोर्ट करने के लिए डायरेक्टली नहीं आ सकते हैं, क्योंकि उस टाइम पे जब इलेक्शन होते हो रहे होते हैं तो सारी पार्टी इक्वल हैं, चाहे जनता पार्टी है या फिर बीजेपी पार्टी है या फिर कांग्रेस पार्टी है। तो उस टाइम पे गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स हैं लाइक पीएम हो गए या फिर मिनिस्टर कैबिनेट हो गए, वो उनको सपोर्ट नहीं कर सकते और अपने रिसोर्सेज को यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो गवर्नमेंट है और अंडर गवर्नमेंट वर्क कर रहे हैं, एम्प्लॉयड हैं। तो यहाँ पे एक माइनर से डिफरेंस समझने की ज़रूरत है स्टूडेंट की गवर्नमेंट एम्प्लॉयर और उनके रिसोर्सेज को नहीं यूज़ कर सकते, चाहे वो उस पार्टी को सपोर्ट ही क्यों ना कर रहे हों, क्योंकि पार्टी अपने बल पर आपको आगे बढ़ाती है। और ये भी ये भी मैंडेटरी है कि 25 लाख जो स्पेंड करे, अगर उससे ज़्यादा वो करती है लोकसभा में या फिर 10 लाख से ज़्यादा वो खर्च करती है इलेक्शन असेंबली में, यानी पीएम के जो इलेक्शन होते हैं उससे 25 लाख से ज़्यादा कहीं वो खर्च तो नहीं कर रही है पार्टी। और जो यानी जो स्टेट के इलेक्शन हो रहे हैं उसमें 10 लाख से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकती है कोई भी पार्टी। तो इसमें एक मैंडेटरी है, अगर कोई भी ऐसा करता हुआ पाया जाता है, ये सब रूल अगर वो फॉलो करता है या कोई ऐसी मिस्टेक करता है इसमें से, तो election can be reject by court even after they have been declare elected. अगर वो जीत भी जाते हैं तब भी अगर वो गलती पाए जाते हैं तो उनकी इलेक्शन को रद्द कर दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू लॉ।
In addition to the law, all the political parties in our country have agreed to a model model code of conduct for ElectionsCompaigns. और जितने भी लॉ के अकॉर्डिंग सभी पॉलिटिकल पार्टीज को कोड ऑफ कंडक्ट्स को मानना पड़ेगा। Code of, code of conducts का मतलब होता है स्टूडेंट के एक उसके अंदर कुछ प्रोविजंस हैं, रूल रेगुलेशन सेटअप किए हुए हैं इलेक्शन कंपेन करने के लिए, यानी आप अपनी इलेक्शन के टाइम पे अपनी पार्टी को प्रमोट करने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू नो पार्टी और कैंडिडेट कैन, पार्टी कोई काम नहीं कर सकती, यानी use any place of worship for election propaganda, किसी भी मंदिर या धर्म के स्थान पे जाके वहाँ पे अपना प्रोपेगेंडा नहीं कर सकती है, अपना प्रचार नहीं कर सकती है, कोई भी पार्टी क्यों ना हो। कोई भी, अ, गवर्नमेंट का व्हीकल यूज़ नहीं करेगी, एयरक्राफ्ट्स यूज़ नहीं करेगी, ऑफिशियल्स जो हैं वो इलेक्शन में हेल्प नहीं कर सकते हैं। And once election are announce, minister shall not be found, uh, lay foundation stones of any project, take any big policies decision और make any promise of providing public facilities. That means जब ये डिक्लेयर हो गया है, लिस्ट निकल चुकी है कैंडिडेट्स की और इलेक्शन का पोलिंग टाइम आ चुका है, उसके जो ड्यूरिंग टाइम पीरियड होता है उस टाइम पे, अ, जो गवर्नमेंट होती है वो कोई भी ऐसी पॉलिसीज़ को, अ, नहीं, अ, मतलब स्कीम को प्रोजेक्ट को लॉन्च कर सकती है, जैसे कि हाईवे बनाना या फिर, अ, और भी सब्सिडी पास करना, ऐसे गवर्नमेंट वर्क नहीं कर सकती जिससे कि, अ, पार्टी को सपोर्ट मिल सके, अट्रैक्ट हो सकें और उनको वोट मिल सकें, क्योंकि पार्टी इंडिविजुअल अपने दम पे लड़ती है, गवर्नमेंट जो है लाइक अ पीएम या कैबिनेट मिनिस्टर उनकी हेल्प नहीं कर सकते, लाइक अ इस तरीके के जो प्रोजेक्ट है एट ए टाइम इलेक्शन पे नहीं कर सकते, क्योंकि इससे क्या होगा, पार्टी को सपोर्ट मिल जाएगा और, अ, जनता जो है अट्रैक्ट होगी वोट डालने के लिए। तो एट ए टाइम नहीं कर सकती है गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट जो है पार्टी से अलग है, क्योंकि इलेक्शन के टाइम पे सभी इक्वल होते हैं, यानी जितनी भी पार्टीज़ हैं तो, लेकिन गवर्नमेंट जो है बेशक वो, अ, कि, अ, बीजेपी की पार्टी है और बीजेपी को सपोर्ट करती है, लेकिन, अ, इलेक्शन के टाइम पे वो सपोर्ट ऐसे डायरेक्टली नहीं कर सकती है, कोई भी स्कीम ऐसे नहीं लॉन्च कर सकती है एट ए टाइम के लोगों को अट्रैक्ट करें। तो ये कुछ कोड ऑफ कंडक्ट्स में है। दैट मीन्स कुछ जो क्वेश्चंस आज हमने करे हैं, ये इलेक्शन कंपेन करा, यानी अपने आप को पीपल्स जनता के सामने रिप्रेजेंट करने के लिए क्या-क्या करते हैं और क्या-क्या नहीं कर सकते हैं, कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है और कोई भी पार्टी सक्सेस करने के लिए अपने आप को किस तरीके से रिप्रेजेंट करती है, ये इस वीडियो में स्टूडेंट डिस्कस करा। नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे polling and counting of votes. Thank you, thank you so much. Keep learning, keep watching.